हेलो गाइस, आज हम इस Django के मॉड्यूल में देखेंगे कि आप मॉडल को कैसे क्रिएट करते हैं। लास्ट हमने बस मॉडल के बारे में समझा था कि मॉडल अपने को क्या करता है, एक ऑप्शन दे देगा एडमिन में डेटा ऐड करने का, वहां पे आप डेटा को ऐड कर पाएंगे, मॉडल्स के थ्रू आप टेबल्स क्रिएट कर पाएंगे, मॉडल के थ्रू आप माइग्रेशन को समझ पाएंगे। ये सारी चीजें हमने बस थ्योरेटिकल क्लियर की थी। आज हम क्या करेंगे, इसको प्रैक्टिकली क्लियर करेंगे, जिससे आपके सामने चीजें क्लियर हों कि आप मॉडल को यूज कैसे कर पाएंगे, लॉजिक्स को कैसे लगा पाएंगे। ये सारी चीजें हम आज प्रैक्टिकली क्लियर करते हैं। अब एक चीज का ध्यान रखिए कि मॉडल्स हमें बनाना है, मॉडल्स मैंने बना के दिखाया भी था कि Python manage dot P Y start app और फिर आपको ऐप का नाम, तो वो आपके एक मॉडल का नाम होगा। अब उसके अंदर काम क्या क्या करना है, कैसे प्रोसेस को समझना है, ये सारी चीजों को हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो मॉडल्स बनाने के लिए पहले अपने को एक ऐप बनानी पड़ेगी और ऐप आपके उसी फोल्डर में बनेगी जहां पे आपका प्रोजेक्ट है। तो चलिए हम देखिए मैं ऐप को क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं। मैंने क्रिएट करके दिखाया था, मगर मैं दोबारा से क्रिएट कर देता हूं, जिससे आपके सामने logics क्लियर हो कि आपने मॉडल बनाते समय क्या लाइन लिखी, आपने ऐप्स को कैसे क्रिएट किया, मॉडल्स के अंदर फील्ड्स को कैसे बनाया, माइग्रेशंस कैसे सेट किए, माइग्रेशन सेट करने के बाद माइग्रेट कैसे किया, ये पूरे ही प्रोसेस को हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे, जिससे आप इसको समझ पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ये अपना प्रोजेक्ट है WsCube Tech. मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ Python manage dot P Y start app, यहाँ पे सर्विस नाम की ऐप बनानी है। ऐप बनाने का मतलब है ये ऑप्शन अपने को एडमिन में मिलने वाला है सर्विस नाम से। अब देखिए सर्विस नाम की जो ऐप बना रहे वो वेबसाइट से रिलेट कर रही है। वेबसाइट से रिलेट करने का मतलब मैं आपको बता देता हूं। देखिए ये वेबसाइट है, इसमें अपने को यहाँ पे सर्विसेज या फीचर्स दिखाने हैं, तो फीचर्स नाम से बनाइए या मैंने सर्विसेज नाम से बना दिया, तो ये सारे फीचर्स हैं जो अपने को वेबसाइट में क्या करने हैं, डायनेमिक करने हैं। अगर ये सारे फीचर्स अपने को वेबसाइट में डायनेमिक करने हैं तो ये फीचर्स का ऑप्शन एडमिन को दे देना पड़ेगा। तो एडमिन को अगर ये ऑप्शन देना है तो उसका आपको ऐप बनानी पड़ेगी, ऐप के अंदर मॉडल बनेगा, मॉडल माइग्रेशन में कन्वर्ट होगा, माइग्रेशन करने के बाद आप माइग्रेट कर देंगे, माइग्रेट करते ही वो टेबल में कन्वर्ट हो जाएगा और एडमिन में ऑप्शन कैसे आएगा वो सारे ही logics को हम समझेंगे। तो चलिए हम क्या करते हैं, पहले देखिए हमने ऐप को बना लिया, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे चलते हैं, ये हमने ऐप को क्या कर दिया, बना दिया। ऐप किस नाम से, सर्विस नाम से। अब इसके अंदर करना क्या क्या, देखिए जब जैसे ही आप ऐप को बनाते हैं एक सर्विस नाम का फोल्डर यहाँ पे बन जाएगा। ये WsCube Tech के अंदर सर्विस नाम का फोल्डर है। देखिए इसके अंदर एक मॉडल डॉट पी वाई है। तो अपने को क्या करना है, देखिए अपने को एक क्लास बनानी है। आ, क्लास का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि क्लास का नाम आप क्या देते हैं। वैसे क्लास का नाम मैं यहाँ पे सर्विस ही दे रहा हूं। देखिए सर्विस और इसके अंदर मॉडल्स डॉट मॉडल को इनहेरिट कर देना है। अब इसके अंदर फील्ड्स बतानी है कि आपको फील्ड्स कितनी रखनी है। मैं आपको क्लियर करता हूं, इसके अंदर अपने को क्या बताना है, फील्ड्स। तो मैंने कहा कि मुझे जो फील्ड्स रखनी है वो मैं आपको बताता हूं। मुझे फील्ड्स रखनी है कि अपने को क्या क्या डायनेमिक करना है। देखिए एक तो नाम डायनेमिक करना है, एक डिस्क्रिप्शन और एक आइकन। तो मैं यहाँ पे फील्ड रखता हूँ सर्विस आइकन नाम से, और फिर अपने को बताना पड़ेगा जो फील्ड ले रहे हैं वो क्या है, मॉडल्स डॉट कैर फील्ड, मतलब अपन कैरेक्टर फील्ड ले रहे हैं। और यहाँ पे मैक्स लेंथ भी बतानी पड़ेगी कि कैरेक्टर की मैक्स मैक्स लेंथ कितना रखना चाहते हैं। तो देखिए मॉडल्स डॉट कैर फील्ड का मतलब है आपको एक कैरेक्टर फील्ड लेनी है, मगर लेंथ ये बताता है कि कितने कैरेक्टर तक की लेंथ होगी। तो मैं यहाँ पे 50 पास कर देता हूँ। देखिए अब चलते देखिए दूसरी फील्ड का नाम है सर्विस टाइटल। तो मैं यहाँ पे सर्विस टाइटल करके क्या कर रहा हूँ, की ले रहा हूँ। ये ध्यान रखिए जो आप यहाँ पे नाम रख रहे हैं वो डेटाबेस की टेबल में फील्ड का नाम भी बनेगा। तो मॉडल का नाम में जो आपने फील्ड्स के नाम को रखा है वो आप समझ के ही रखिएगा। मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ मॉडल्स डॉट कैर फील्ड, क्योंकि यहाँ भी अपने को कैर फील्ड चाहिए। और मैक्स लेंथ मैं यहाँ भी क्या दे देता हूँ 50। मैक्स लेंथ जरूरी है कैर फील्ड में देना। देखिए मैं आपको एक चीज और क्लियर करता हूं, मैं यहाँ पे देखिए इसकी ऑफिशियल साइट पे जाता हूँ, ये इसकी ऑफिशियल साइट है। ये इतनी सारी फील्ड्स हैं, देखिए मैं एक एक करके वहां पे आपको बताता चला जाऊंगा जैसे जैसे प्रोजेक्ट बनाऊंगा। मगर मैंने अभी कैर फील्ड यूज किया। देखिए इतनी सारी फील्ड है, यहाँ पे आप देखेंगे तो अभी हम कैर फील्ड है, डेट फील्ड है, डेट टाइम फील्ड है, डेसिमल फील्ड है, ईमेल फील्ड है, फाइल अपलोड फील्ड है, फाइल पाथ फील्ड है, फ्लोट फील्ड है। तो ये सारी ही फील्ड्स आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, देख लीजिए, क्योंकि ये इसकी ऑफिशियल साइट है। आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। स्लग फील्ड भी होगी, देखिए यहाँ पे स्लग फील्ड आगे भी क्लियर करेंगे, स्लग क्या होता है ये पूरा हम प्रोसेस क्लियर कर देंगे। तो ये सारी ही फील्ड्स हैं, मैं आपको बताता हूँ। इन फील्ड्स का यूज करके हम मॉडल के अंदर क्या करते हैं, प्रोसेस को बनाते हैं, स्कीमा को तैयार करते हैं। देखिए तो अभी तक हमने क्या किया, दो लिया है, एक आइकन लिया है और एक टाइटल लिया है। अब देखिए हम तीसरा ले लेते हैं सर्विस डिस्क्रिप्शन, और मैंने यहाँ पे लिया models dot text field. Text field का मतलब थोड़ा सा बड़ा फील्ड आएगा, इसमें लेंथ देने की जरूरत नहीं है। अब देखिए मैं आपको एक चीज क्लियर करता हूं, जो आपने यहाँ पे फील्ड के नाम दिए वही अपने के टेबल में भी फील्ड के नाम बनेंगे, ये एक टेबल में भी कन्वर्ट होगा। अब आपका माइंड ये कह रहा होगा कि सर यहाँ पे आपने आईडी नहीं ली। आईडी ना लेने का रीजन ये है कि जब माइग्रेशन बनेगा तो वो ऑटोमेटिक आईडी नाम की की को क्या करेगा, बना देगा और वो ऑटो इंक्रीमेंट सेट कर देगा। तो वो डेटाबेस के अंदर जब हम टेबल्स को बनाते हैं तो उसके अंदर फील्ड्स लेते हैं, जैसे आईडी ले ली तो ऑटो इंक्रीमेंट प्राइमरी की, तो वो खुद कर देगा, आपको करने की जरूरत नहीं है। आपने तीन फील्ड लिए यहाँ पे, चौथी फील्ड ऑटोमेटिक बनेगी जिसका नाम आईडी होगा, आईडी ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। तो ये तीन फील्ड आपने यहाँ पे क्या कर ली, बना दी। अब इसको बनाने के बाद और फील्ड चाहिए, देखिए टेक्स्ट फील्ड लिया है, अगर आपको डेट फील्ड चाहिए तो डेट भी ले सकते हैं, मगर डेट की जरूरत नहीं है। जहां पे जरूरत होगी हम एक एक करके फील्ड्स को क्या कर लेंगे, समझ लेंगे, जहां पे जो जरूरत होगी उसको यूज कर लेंगे। तो अभी हमने यहाँ पे क्या लिया, टेक्स्ट फील्ड लिया है, कैर फील्ड लिया है, ये क्लियर है। चलिए अब देखिए ये हमने ले लिया। लेने के बाद क्या करना है, लेने के बाद आपको जाना है, ये तो सर्विसेज के अंदर काम कर रहे थे, अपने को WsCube Tech के अंदर सेटिंग्स डॉट पी वाई में जाना है। और जो ये इंस्टॉल्ड ऐप्स है यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको अपने ऐप्स का नाम देना है। तो अपना ऐप्स किस नाम से बनाया था हमने, सर्विसेज नाम से। तो मैं यहाँ पे सर्विस नाम से, सॉरी सर्विस नाम पास कर देता हूँ। जो नाम दिया था, देखिए ये जो फोल्डर का नाम है यही फोल्डर का नाम आपको यहाँ पे रखना है। तो अपनी ऐप आपके सेटिंग्स के अंदर इंस्टॉल्ड ऐप से कनेक्ट हो गई। ऐप के अंदर हमने फील्ड्स बना दी। अब आपको क्या करना है, देखिए आपको यहाँ पे माइग्रेशन रन करना पड़ेगा, क्योंकि मॉडल को माइग्रेशन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। माइग्रेशन में कन्वर्ट करने के लिए क्या कमांड लगानी है वो मैं आपको बता देता हूँ। पाइथन मैनेज डॉट पी वाई, अपना मैनेज डॉट पी वाई का कमांड आएगा यहाँ पे मैनेज डॉट पी वाई और मेक माइग्रेशंस, यहाँ पे आप मेक माइग्रेशंस लिखेंगे और यहाँ पे आप देंगे एंटर। देखिए एंटर देते ही यहाँ पे देखिए आपके सामने लिखा हुआ आया कि आपका एक सर्विस का मॉडल क्रिएट हो चुका है और मॉडल क्रिएट होने के बाद देखिए सर्विस के अंदर एक माइग्रेशन और zero zero one initialize dot P Y करके एक फाइल बन गई है, वो आपकी माइग्रेशन की फाइल है। देखिए माइग्रेशन की फाइल को ओपन करते हैं, चलिए देखिए, देखिए ये अपना फोल्डर है जहां पे मेरा प्रोजेक्ट है, यहाँ पे सर्विसेज है, सर्विसेज के अंदर माइग्रेशन, माइग्रेशन के अंदर आप देखिएगा ये फाइल बन गई है और इसको आप ओपन कर लीजिए यहीं पे। चलिए मैं इसी एडिटर में ओपन कर देता हूं जहां पे मैं काम करता हूं। तो आप देखिए डिपेंडेंसी करके एक लिस्ट आई है, इसको ब्लैंक रखा गया है। ऑपरेशंस के अंदर माइग्रेशन डॉट Create Model, देखिए नेम है आपका सर्विसेज नाम से क्या होगी टेबल की नाम बनेगा, और फील्ड्स ये है देखिए आईडी हो गया, models dot big auto fields, auto fields का मतलब ऑटो इंक्रीमेंटेड का काम है, ऑटो क्रिएटेड ट्रू हो गया, प्राइमरी ट्रू हो गया, सीरियलाइजेशन फॉल्स हो गया। और इसमें ये सारी चीजें ये अपने को क्या करता है देता है। देखिए मैंने तो क्या किया था, तीन फील्ड बनाई थी आपके सामने, यहाँ पे देखिए ये तीन फील्ड को बनाया था, मगर माइग्रेशन में आईडी नाम की फील्ड बन गई। अगर आपको आईडी चेंज करनी है यहाँ से कर सकते हैं, अगर आपको यहाँ पे सर्विसेज आईडी रखनी है तो आप रख सकते हैं, मगर मैं आपको बता रहा हूं कि मॉडल्स बन गया मगर मॉडल्स अभी टेबल में कन्वर्ट नहीं हुआ है। मॉडल्स को केवल आपने क्रिएट किया है, मॉडल्स क्रिएट हो गया, मगर मॉडल्स को टेबल में कन्वर्ट करने के लिए आपको एक चीज और लिखनी पड़ेगी। यहाँ पे मैं बता देता हूँ, देखिए आपको यहाँ पे लिखना है Python manage dot P Y migrate. Migrate करते ही आपकी टेबल क्या हो जाएगी, बन जाएगी। देखिए यहाँ पे आपको माइग्रेट की स्पेलिंग लिखनी है और यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे ही माइग्रेट करेंगे तो देखिए वो बता देगा कि आपका एक अप्लाई हुआ है सर्विस नाम का माइग्रेशन, और सर्विस नाम का माइग्रेशन हमने क्या किया था अभी देखा था, ये बना हुआ था, यही माइग्रेशन क्या हो गया टेबल में कन्वर्ट हो गया। अगर आपको देखना है तो आप यहाँ से डीबी ब्राउजर को ओपन कर सकते हैं, मैंने ओपन करके रख रखा है। देखिए मैं यहाँ से जाके ओपन कर देता हूँ अपने डेटाबेस को, यही डेटाबेस है। और यहाँ पे देखिए एक सर्विसेज नाम से टेबल बन गई है, देखिए, और देखिए दो टेबल है और देख लेते हैं वो कैसे बनेगी, मगर ये अपनी टेबल आ, काम आ जाएगी, जो हमारा मॉडल का नाम है उसके अकॉर्डिंग हमारे पास टेबल काम आएगी। तो ये सर्विस नाम से बनी है, सर्विसेज नाम से हमने बनाया ही नहीं, हमने सर्विस नाम से बनाया। तो हमारी जो टेबल के नाम बनाया वो सर्विस नाम से है देखिए। और हम यहाँ पे ब्राउज टेबल करते तो अपने को पता चल जाएगा ID, service icon, service title, service description, ये तीन चीजें अपने को यहाँ पे मिल रही है। अब देखिए माइग्रेशन करते ही क्या होता है, माइग्रेशन करते ही आपका एक माइग्रेशन नाम की टेबल होती है। देखिए Django माइग्रेशन, इसको आप ब्राउज टेबल करिए तो यहाँ पे आपको एक माइग्रेशन भी दिखा देगा कि यहाँ पे एक माइग्रेशन अपना आ चुका है, मतलब सर्विस नाम का माइग्रेशन इसके अंदर स्टोर हो गया। अगर आपने फिर से कमांड को हिट किया तो कोई भी माइग्रेशन चलने वाला नहीं है। देखिए अब कुछ नहीं चलेगा क्योंकि ऑलरेडी माइग्रेट हो चुका है। अगर उस टेबल में सर्विस नाम का माइग्रेशन पड़ा है तो दोबारा नहीं चलने वाला। तो अपना काम खत्म हो गया। अपना काम क्या खत्म हो गया मैं आपको बताता हूँ। अपना काम मॉडल में खत्म हो गया। मॉडल के अंदर फील्ड्स कितनी बनानी थी, अपना काम सेटिंग्स के अंदर इस ऐप को जोड़ना था, ये कर लिया, मगर एडमिन में ऑप्शन आया है कि नहीं आया ये भी तो अपने को देखना है। तो मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। देखिए एडमिन में तो ऑप्शन आया ही नहीं है। तो एडमिन में ऑप्शन कैसे लेके आएंगे, एडमिन में ऑप्शन लाने के लिए क्या तरीका है? देखिए एडमिन में अगर ऑप्शन नहीं आया तो क्या, क्या करना पड़ेगा आपको, आपको जाना है और यहाँ पे देखिएगा इसी के अंदर एक फाइल है एडमिन डॉट पी वाई। देखिए आ, किसके अंदर, जहां जो आपने ऐप बनाया सर्विसेज नाम का ऐप बनाया उसके अंदर अगर आप देखेंगे तो एडमिन डॉट पी वाई, यहाँ पे आपको कुछ फंक्शंस को यूज करना पड़ेगा, कुछ की को यूज करना पड़ेगा, कुछ चीजें रजिस्टर्ड करनी पड़ेगी, तब वो अपने सामने दिखाएगा। क्या करना है देखिए मैं यहाँ पे बताता हूँ, आपको क्लास बनाना है। सबसे पहले आपको इंपोर्ट कर लेना है यहाँ पे अपने मॉडल को, from services dot models. Import क्या करूंगा, जो अपना क्लास का नाम था, तो क्लास का नाम हमने क्या दिया था, सर्विसेज, सर्विस सॉरी। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्लास बनाएंगे। क्लास किस नाम से बनाएंगे, जो भी आप नाम रखना चाहते हैं वैसे रख सकते हैं, पर हम नाम ऐसा ही रखते हैं जो अपने को रिलेट करता हूं। मैं सर्विस एडमिन नाम से क्लास बनाता हूं। और यहाँ पे फिर आपके, आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे लिखना है एडमिन डॉट मॉडल एडमिन। देखिए ये आपको यहाँ पे इनहेरिट करना पड़ेगा। इनहेरिट करके आपको इसके अंदर बतानी पड़ेगी लिस्ट, यहाँ पे डिस्प्ले करके की यूज करके आपको क्या क्या फील्ड्स दिखानी है। तो आपको सारी फील्ड्स के नाम बताने पड़ेंगे जो एडमिन में क्या करना है, दिखाना है, जो लिस्ट की तरह तरह शो करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, हमने जो मॉडल्स बनाए यहाँ पे फील्ड का नाम क्या है, सर्विस आइकन। तो हम यहाँ पे आइकन ले लेते हैं। दूसरा अपना क्या है, सर्विस टाइटल, तो हम यहाँ पे सर्विस टाइटल ले लेते हैं देखिए। और तीसरा क्या है, सर्विस डिस्क्रिप्शन, तो मैं यहाँ पे सर्विस डिस्क्रिप्शन ले लेता हूँ। तो ये तीन चीजें हमने क्या कर ली, ले ली एक बार, क्योंकि तीन ही फील्ड हमने बनाई थी, ये तीनों हमने यहाँ पे रख लिया है। देखिए मैं आपको एक चीज और क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे, जो आप समझने वाली बात है कि ये आप कुछ भी रख सकते हैं यहाँ पे नाम, और इसके अंदर आपको एडमिन डॉट मॉडल एडमिन को कॉल करना पड़ेगा, क्योंकि यही क्या करेगा, इसको परमिशन देगा कि आप एडमिन में डेटा दिखा सकते हैं। अब देखिए नीचे की साइड यहाँ पे आपको एक चीज और करना है। देखिए यहाँ पे आपको लिखना है admin dot site dot register, register करना है। किसको रजिस्टर करना है अपने को, मैं आपको बता देता हूँ, अपने को इस मॉडल को, और साथ में ये भी बताना है कि अपने को इस जो ये फंक्शन बना है ये भी साथ में कनेक्ट होना चाहिए। तो इस मॉडल पे ये जो आपने सर्विस एडमिन बनाया ये कनेक्ट हो जाएगा। अब आप जाके क्या करिएगा, रिफ्रेश करिएगा, आपको चीजें दिखने लग जाएंगी एडमिन में। देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ एक बार, तो आप देखिए यहाँ पे सर्विसेज नाम से बना हुआ आपके पास आ गया है। मैं यहाँ पे एडमिन क्लिक करता हूँ, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ऐड सर्विस का भी ऑप्शन आएगा। देखिए सर्विस आइकन, टाइटल, डिस्क्रिप्शन सब कुछ आ गया। मैं यहाँ पे डेटा ऐड करूंगा, मैंने यहाँ पे डेमो ऐड किया, मैंने यहाँ पे डब्ल्यू एस ऐड किया, यहाँ पे मैंने आई I P को ऐड किया और यहाँ पे सेव कर दिया। देखिए सेव करते डेटा भी दिखेगा। देखिए यहाँ पे सब कुछ काम इसके अंदर है, सब कुछ काम इसके अंदर क्या हो रहा है, दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको आइकन भी दिख गया, यहाँ पे आपको टाइटल भी दिख गया, यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन भी दिख गया। आप देखिए आप और भी डेटा ऐड कर सकते हैं। तो एडमिन की साइड पे काम तो अपने को बहुत कम करना पड़ेगा। आप बस मॉडल रजिस्टर करिए, मॉडल के अंदर फील्ड्स को बनाइए, माइग्रेशन में कन्वर्ट करिए, माइग्रेट करिए, देन एडमिन में ये ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएंगे, दिखने लगेंगे। उसके लिए ये ध्यान रखिए कि आपको Admin डॉट पी वाई में ये चीजें करनी पड़ेंगी, आपको बताना पड़ेगा कि क्या क्या लिस्ट डिस्प्ले करनी है। जस्ट एग्जाम्पल के लिए अगर मैं इसको हटा देता हूँ देखिए, और यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, सर्विसेज में जाता हूँ, तो देखिए यहाँ पे दो ही चीज दिखी है। तो मैं आपको क्लियर करना चाह रहा हूँ कि आपको यहाँ पे क्या कितनी चीज दिखानी है। आपको एडमिन डॉट साइट रजिस्टर करना पड़ेगा, जब तक ये रजिस्टर नहीं करेंगे तब तक एडमिन में ऑप्शन नहीं आने वाला है। तो अभी मैंने कितनी फाइल्स में काम किया देखिए मैं आपको क्लियर करता हूं। मैंने पहले मॉडल्स के अंदर फील्ड्स बनाए, फिर उसको Python manage dot P Y makemigration करके माइग्रेशन में कन्वर्ट किया। माइग्रेशन में कन्वर्ट करने के बाद फिर मैंने माइग्रेट किया। माइग्रेट करने के बाद क्लियर ध्यान रखिए कि उससे पहले स्टेप में, सॉरी उससे पहले स्टेप में आपको इंस्टॉल्ड ऐप्स के अंदर उसको कनेक्ट करना है यहाँ पे, क्योंकि इंस्टॉल्ड ऐप्स में आप कनेक्ट नहीं करेंगे तो वो कनेक्ट नहीं होगा। इंस्टॉल्ड ऐप्स में कनेक्ट कर देना। कनेक्ट करने के बाद आपको एडमिन डॉट पी वाई ओपन करना है। एडमिन डॉट पी वाई फाइल ये इसी की है जो सर्विसेज के अंदर है। अ, इसके अंदर अपने को बताना पड़ेगा कि सबसे पहले मॉडल क्या है, मॉडल को यहाँ पे हमने कॉल कर लिया। फिर हमने एक क्लास बनाया सर्विस एडमिन नाम का, और यहाँ पे एडमिन डॉट मॉडल एडमिन को यहाँ पे कनेक्ट किया। साथ में हमने बताया कि ये ये डेटा डिस्प्ले करना है। और फिर हमने एडमिन डॉट साइट रजिस्टर के अंदर मॉडल का नाम और इस क्लास के नाम को रजिस्टर कर दिया, जिससे एडमिन में अपने पास दिखने लग गया, प्लस का बटन आ गया, ऐड सर्विस का ऑप्शन आ गया, डेटा आपके सामने ऐड होने लग गया। तो अभी के पार्ट में यहाँ पे आपके पास क्या होगा, डेटा भी ऐड होगा, डेटा वहां पे जा भी रहा होगा। देखिए टेबल में जाके देखूंगा तो टेबल में भी डेटा जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ एक बार ब्राउज के अंदर, और यहाँ से जाके मैं एक बार क्या करता हूँ, डेटाबेस को ओपन कर देता हूँ। देखिए, और यहाँ पे सर्विस को मैं राइट क्लिक करके ब्राउज टेबल करता हूँ। यही डेटा मैंने ऐड किया तो डेटा यहाँ पे आ गया। तो डेटा यहाँ पे आ गया तो डेटा डिस्प्ले भी होगा, डेटा डायनेमिक भी होगा, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे, करेंगे। तो ये पूरा फ्लो समझिएगा, क्योंकि ये पूरा फ्लो लॉजिकल है कि मॉडल बनाना, मॉडल एडमिन में कैसे दिखाना, ये सारी चीजों को आपको कनेक्टेड करना है। कनेक्टेड होकर आप इसको आसानी से बना पाएंगे। तो अभी के पार्ट में क्लियर हो गया होगा कि आप मॉडल्स कैसे क्रिएट करेंगे, फील्ड्स कैसे बनाएंगे। और फील्ड्स को देखने के लिए आप ये साइट पे देख सकते हैं, ये इसकी ऑफिशियल साइट है, यहाँ से जाके आप, आप फील्ड्स को समझ सकते हैं। हम एक एक करके फील्ड्स वैसे भी देख लेंगे और समझ लेंगे। तो इतना प्रोसेस आपके सामने क्लियर हो गया होगा। Thank you so much guys.